तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, Muchen की बॉडी से फोर्सफुली ब्लैक सोवरिन मेरू पिलर निकालने की कोशिश करता है। तभी बीच में डीन टाई कांग आ जाते हैं और Muchen को बचा लेते हैं। अब आगे, अब यहाँ पर मौजूद सभी लोगों में थोड़ी हलचल मच गई थी कि दो सोवरिन लेवल के लोग आ चुके हैं, मैटर थोड़ा काफ़ी बढ़ चुका है और डीन टाई कांग एक पीक लेवल के एक्सपर्ट कहे जा सकते हैं। खास करके इस एरिया में अगर कोई भी बंदा सोवरिन लेवल का एक्सपर्ट हो तो उसे एक ट्रू एक्सपर्ट माना जाता है। Muchen डीन टाई कांग को thanks बोलते, डीन टाई भी इसकी तरफ देखते और एक स्माइल देते हैं और कहते हैं मुझे विश्वास नहीं था, पर खैर तुमने काफ़ी अच्छा किया है। डीन टाई को पहले से पता था कि Muchen के बॉडी में मेरू पिलर है और ये Muchen की तारीफ करते बाकियों को बचाने के लिए। Muchen भी इनसे कहता है कि मैं वैसे भी नॉर्दर्न एकेडमी का स्टूडेंट हूँ, तो ये वैसे भी मेरी जिम्मेदारी है। और उसके बाद डीन टाई ब्लैक सोवरिन की तरफ एक लुक देते हैं कि तुम ज़्यादा उछल रहे हो। दोनों अपने अपने सोवरिन लेवल के प्रेशर को रिलीज करते हैं और ब्लैक सोवरिन कहता है कि तुम इस मैटर को फालतू में बढ़ा रहे हो, मेरू पिलर वैसे भी हमारा है तो ये हमारे पास होना चाहिए। डीन टाई कहते हैं लेकिन ये Muchen की डेस्टिनी है तभी तो वो उसे मिला, तो तुम्हें वो नहीं मिल पाएगा। ब्लैक सॉवरिन धमकी देता है। डीन टाई भी कहते हैं तुम्हें क्या लगता है, तुम्हें वॉर चाहिए, हम तैयार हैं। और इस समय ब्लैक सॉवरिन एक कदम आगे बढ़ाता है और एक हज़ार फीट का वॉर्टेक्स बनाता है स्पिरिचुअल एनर्जी का, और ये जो वॉर्टेक्स में से एक ब्लैक फिगर निकलता है, ये बेसिकली सॉवरिन का सेलेस्टियल बॉडी था, यानी ब्लैक सॉवरिन का। डीन टाई भी कहते हैं मतलब तुम अब फाइट करना ही चाहते हो। सॉवरिन भी अब थोड़ी देर सोचता है और फिर इसका सेलेस्टियल बॉडी को ये गायब कर देता है, क्योंकि इसको मालूम था डीन टाई को ये हरा पाएगा या नहीं, इसको इसमें डाउट था। और जब ये बातें कर रहे तभी एक और बंदा यहाँ पर आ जाता है कि आप दोनों सॉवरिन लेवल के एक्सपर्ट हो, यहाँ पर कुछ मत करिए। और ये बंदा मिडिल एज्ड मैन था ग्रीन रोब्स में, ये वेस्टर्न हॉल का मास्टर था, वेस्टर्न एक्सट्रीम सॉवरिन। मतलब यहाँ पर अब तीन लोग जो कि सॉवरिन लेवल के थे वो इकट्ठा हो चुके थे। इसे देखकर वो जो यंग मैन था ग्रीन रोब में वो आता है और इन्हें पापा करके बुलाता है, और इस लड़के का नाम जाई किंग हाई था। अभी जो वेस्टर्न सॉवरिन था इसका पावर लेवल थर्ड ग्रेड का सॉवरिन था ये, तो डीन टाई वगैरह से थोड़ा वीक था, तो इन्हें ये रेस्पेक्ट देता है और कहता है कि दोनों सर प्लीज़ यहाँ पर फाइट मत करिए, मेरी सिटी डिस्ट्रॉय हो सकती है। ब्लैक ड्रैगन सॉवरिन अब कुछ कह भी नहीं सकता था, उसको मालूम था कि डीन टाई अगर प्रोटेक्ट कर रहे हैं Muchen को तो ये मेरू पिलर तो कभी नहीं ले पाएगा, और अगर ये फाइट किया तो बैटल फालतू में काफ़ी बड़ा हो सकता है। हालांकि ये फिर भी कहता है कोई नहीं डीन टाई, तुम लोग कुछ ज़्यादा ही प्राउड एक्ट कर रहे हो, जल्दी हमारा डेमोनिक ड्रैगन पैलेस तैयारी के साथ आएगा और तुम्हारे नॉर्दर्न एकेडमी को ख़त्म कर देगा। और उसके बाद ये मोलोंगजी वगैरह को उठाकर यहाँ से निकल जाता है। और इस दौरान ये जाते जाते एक चीज़ और कहता है कि अगर तुम्हारा स्टूडेंट कोई कैपेबल है तो भेजो ना उसे डिवाइन स्पिरिचुअल माउंटेन में, देख लेंगे कि कौन है इस यंगर जनरेशन का सबसे पावरफुल बंदा। डीन टाई कुछ बोलते तो नहीं है ज़्यादा, फिर भी कहते हैं समय आने पर तुम्हें पता चल जाएगा और हम उसमें पार्टिसिपेट भी करेंगे। ब्लैक सॉवरिन एक स्पेस से गायब हो जाता है और डीन टाई इस समय वो जो डिवाइन पैलेस की बात करके गया था उसके बारे में याद करते हैं, क्योंकि आज तक जब भी नॉर्दर्न एकेडमी का कोई बच्चा गया वहां से वापस लौट के नहीं आया।
अब इस दौरान Muchen पूछ ही लेता है कि डीन ये बात कर रहा था डिवाइन स्पिरिचुअल माउंटेन के बारे में, वो क्या चीज़ है? अब डीन टाई बताते हैं कि वो एक सैक्रेड ग्राउंड है हमारे नॉर्दर्न हेवंस कॉन्टिनेंट का, न कि नॉर्दर्न एकेडमी का। और वहाँ पर स्पिरिचुअल एनर्जी काफ़ी डेंस है और वहाँ पर बैपटिज्म मिलता है और वो हर तीन साल पर खुलता है। Divine spiritual baptism spiritual light empowerment के जैसा ही होता है, पर उससे ज़्यादा पावरफुल। और ये जो डिवाइन स्पिरिचुअल बैपटिज्म है, ये जो पांचों ग्रेट अकेडमीज स्पिरिचुअल एम्पावरमेंट देती है, उससे कहीं ज़्यादा है। डिवाइन स्पिरिचुअल बैपटिज्म से पावर लेवल ज़्यादा नहीं बढ़ता है, पर फाउंडेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाता है और वो सॉवरेन लेवल में प्रवेश करने के लिए ज़्यादा अच्छा है। तो Muchen भी सोचता है अभी तो मैं हेवनली कॉम्प्लीशन लेवल पर भी नहीं पहुंचा हूँ। और ये इसे हेवनली कॉम्प्लीशन स्टेज के बारे में बताते हैं कि जब भी कोई बंदा हेवनली कॉम्प्लीशन के लेट फेज में पहुंच जाएगा तो उसे थ्री सॉवरेन डिजास्टर्स को झेलना पड़ता है। Muchen ये शब्द पहली बार सुना रहता है और ये तीनों सॉवरेन डिजास्टर्स अगर कोई झेलना चाहता है तो उसका बेस स्ट्रांग होना चाहिए, यानी सॉवरेन फाउंडेशन। वहां पर वो डिवाइन बैपटिज्म मदद कर सकता है और वो बैपटिज्म डिजास्टर्स के टाइम तुम्हारे डिवाइन सोल को प्रोटेक्ट भी कर सकता है। Muchen तब इतना डिसीजन तो ले चुका था कि मुझे इस डिवाइन स्पिरिचुअल माउंटेन में जाना है, अगर मैं और लुवोली दोनों इससे बैपटाइज हो गए तो हमारे फ्यूचर के चांसेस बढ़ जाएंगे। अब Muchen इनसे पूछ ही लेता है क्या हम पार्टिसिपेट कर सकते हैं? डीन बताते हैं पर वहाँ पर बस कोर जीनियस जाते हैं क्योंकि बैटल काफ़ी रूथलेस होता है और फिलहाल हम आजकल उस रैंकिंग में जा भी नहीं पा रहे। और एक बार तो हमारे हेवनली रैंकिंग के फर्स्ट रैंक का बंदा वहाँ गया था पर वो वापस आया ही नहीं। तो तुम समझ सकते हो यहाँ पर कितने पावरफुल लोग और हैं। अब जैसे हमारी एकेडमी तो ठीक है पर यहाँ पर बहुत से परिवार हैं जिनका जो बेस है काफ़ी स्ट्रांग है, तो उनके बच्चे काफ़ी पावरफुल होते हैं। जैसे अभी देखा जाए तो हमारे एकेडमी का सबसे पावरफुल बंदा कांगशेंग है। अगर दो साल इसे और समय मिल जाए तो ये जनरेशन जो पीक के लेवल है यंग जनरेशन के, उनको टक्कर दे पाएगा। पर इस बार मैं किसी को वहाँ जाने नहीं दे सकता। अभी तो मो लोंगजी को हराने में इतना हो गया और यहाँ के जनरेशन का सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट बंदा मो जिंग टियान है। Muchen कहता है क्या मैं ट्राई कर सकता हूँ? डीन बोलते हैं लेकिन अभी जल्दी हो जाएगी। और फिलहाल ये लोग नॉर्दर्न एकेडमी के लिए वापस जाने लगते हैं। इधर लिनजेंग वगैरह भी अब जाग चुके थे और थोड़े से एम्बेरस फील करते हैं। और जब इन्हें पता चलता है कि Muchen ने मो लोंगजी को हरा दिया था तो इन लोगों के होश ही उड़ जाते हैं। Muchen इनसे कहता है बस मैं लकी था। जाने से पहले डीन टाई वेस्टर्न सॉवरिन से एक हल्की सी माफ़ी भी मांग लेते हैं। वेस्टर्न सॉवरिन भी एक स्माइल दे देते हैं। अब इनके जाने के बाद वो जो यंग मास्टर था की जिंग हाई, वो स्माइल करके कहता है मो लोंगजी तो उससे ज़्यादा खतरा नहीं है, पर असली खतरा तो मो जिंग टियान है। और ये सोचता है क्या इस बार कंपटीशन में यानी वो डिवाइन बैपटिज्म में कांगसेंग आएगा? अगर वो हेवनली कंपटीशन के लेट फेज में पहुंच जाए तो शायद। फिर उसके बाद ये और इसके पापा एक साथ कहते हैं पर वो लड़का Muchen वो थोड़ा अलग है। अब इधर नॉर्दर्न एकेडमी में बहुत सारे लोगों को न्यूज़ तो मिल ही गया था, तो एक हलचल का माहौल था, खास करके Muchen के स्ट्रेंथ का, कि ये जल्दी ही लड़का शायद कांगशेंग को भी बीट कर दे हेवनली रैंकिंग में। और वैसे Muchen इस हेवनली रैंकिंग में बिल्कुल भी इंटरेस्टेड था नहीं, तीसरे दिन ये लोग एकेडमी वापस आ चुके थे और Muchen भी अब ठीक ठाक रिकवर कर गया था और इसे डीन टाई कॉन्फ्रेंस हॉल में बुलाते हैं, जहां पर छह एल्डर्स पहले से बैठे हुए थे। मोयू जो कि पनिशमेंट हॉल के चीफ थे, वो Muchen को कॉन्ग्रेचुलेट करते हैं। मोयू के बगल में एल्डर जूटियान बैठे हुए थे और इन सभी का पावर लेवल सॉवरिन लेवल पर था। Muchen इन सभी एल्डर्स को और डीन टाई को रेस्पेक्ट देता है और पूछता है क्या मेरे लिए कोई निर्देश है। डीन टाई स्माइल करते हैं और कहते हैं कि मैंने जो तुम्हें बुलाया है वो तुम्हारे मेरू पिलर की वजह से बुलाया है। उधर वो पांचों एल्डर्स भी Muchen को ध्यान से स्कैन कर रहे थे क्योंकि इनको भी मेरू पिलर के बारे में पता था। जब वो एक ग्रेट वॉर हुआ था तो उस समय व्हाइट ड्रैगन सॉवरिन ने डेमोनिक ड्रैगन पैलेस को धोखा दे दिया था, नहीं तो वो वॉर शायद इस मेरू पिलर के कारण ड्रैगन पैलेस वाले जीत सकते थे। और Muchen सोचता है क्या ये एकेडमी वाले चाहते कि मैं ये पिलर इन्हें दे दूं। डीन टाई समझ जाते हैं और कहते हैं रिलैक्स, ऐसी कोई बात नहीं। और ये कहते हैं वैसे तो मेरू पिलर तुम्हारे पास है पर ये तुम्हारा है नहीं, मतलब तुम इसे कंट्रोल नहीं कर पाते हो, नहीं तो कैसे वो ब्लैक सॉवरिन तुम्हारे बॉडी के अंदर से इस पिलर को निकालने की कोशिश कर पाता। और डीन टाई बताते कि जो मेरू पिलर है उस पर ड्रैगन पैलेस का एक ब्रांड बना होगा, यानी छाप होगा, और तुम उसे डिस्कवर नहीं कर पाओगे। तभी वो ब्लैक सॉवरिन उसे सम्मन कर पा रहा था। एक स्पेशल मेथड है जो कि डेमोनिक ड्रैगन पैलेस वाले यूज करते हैं। अब ये सुन करके Muchen के पसीने छूटने लगते हैं। Muchen बोलता है कि डीन आपने मुझे डराने के लिए तो नहीं बुलाया। डीन टाई भी हंसते हैं और कहते हैं वैसे भी तुमने मिशन अच्छे से पूरा किया है तो तुम्हें एक रिवॉर्ड तो मिलना चाहिए, तो हम तुम्हें इस मेरू पिलर को कंट्रोल करने में और उस ब्रांड को रिमूव करने में मदद करेंगे और उसके बाद तुम फ्यूचर में डेमोनिक पिलर को अच्छे से यूज़ कर पाओगे और ये तुम्हारा होगा। ये सुनकर के Muchen भी थोड़ा सा एक्साइटेड हो जाता है और Muchen तुरंत ही मेरू पिलर को सम्मन करता है। और क्योंकि यहाँ पर छः सॉवरिन लेवल के एक्सपर्ट्स थे तो Muchen को ज़्यादा टेंशन था भी नहीं। मेरू पिलर अब बाहर आता है और इसमें रेड ऑरा को साफ देखा जा सकता है। पूरा हॉल इस समय वाइब्रेट करने लगता है। डीन टाई बाकी जो पांच सॉवरिन थे उनसे इसे सप्रेस करने के लिए कहते हैं और ये पांचों लोग अपने ऑरा से मेरू पिलर को घेर लेते हैं। मेरू पिलर हालांकि अभी भी स्ट्रगल कर रहा था और क्योंकि ये पांच सॉवरिन लेवल के एक्सपर्ट थे तो फाइनली मेरू पिलर में से एक लिक्विड लाइक स्पिरिचुअल एनर्जी निकलती है जो कि काफी डार्क थी और यही था वो डेमोनिक ड्रैगन पैलेस ब्रांड या पैटर्न। डीन टाई के आदेश पर ये सभी लोग इसे बाहर निकालने लगते हैं और हालांकि ये इधर ये इसको बाहर निकालने की कोशिश कर रहे थे और वहीं दूसरी तरफ डेमोनिक ड्रैगन पैलेस में कुछ हरकत होता है। ब्लैक सोवरिन जो कि कल्टीवेट कर रहा था अपनी आंखें खोलता है और वो भी गुस्से में कि टाई तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम हमारे डेमोनिक ब्रांड को उस पिलर पर से रिमूव करने की कोशिश कर रहे हो, पर तुम्हारी इतनी योग्यता है भी नहीं। और ये तुरंत ही एक ड्रैगन पावर इस डायरेक्शन में भेज देता है और यहाँ से पांच लोग यानी ब्लैक ड्रैगन पैलेस से उस लार्ज हॉल की तरफ बढ़ जाते हैं और ये पांचों भी सॉवरिन लेवल की ही एक्सपर्ट थे। Muchen इस समय किनारे खड़े होकर के जो छह सॉवरिन लेवल के एक्सपर्ट थे जो कि ड्रैगन ब्रांड को रिमूव करने की कोशिश कर रहे थे, उन्हें देख रहा था। फिलहाल ये कुछ कर भी नहीं सकता था। Muchen को लग रहा था कि अब ये डेमोनिक ड्रैगन ब्रांड अब निकल ही रहा है, तभी एक अलग ही डेंजर ये फील करता है और अचानक से यहाँ पर ड्रैगन रोर सबको सुनने को मिलता है और ये डेमोनिक ब्रांड अपने आप एक डेमोनिक ड्रैगन का शेप ले लेता है और इसमें से आवाज आती है कि टाई कांग, तुम हमारे ट्रेजर को लेना चाहते हो, पर ये इतना आसान नहीं होगा। ये था ब्लैक ड्रैगन सोवरिन की आवाज। टाई कांग भी स्माइल करते हैं कि ये सोवरिन लगता है तुम बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हो। इन्हें मालूम था कि ऐसा तो होने ही वाला है और क्योंकि डेमोनिक ड्रैगन ब्रांड एक्टिवेट तो यहाँ पर ड्रैगन पैलेस वाले आ सकते थे, तो इनके प्रोजेक्शंस जो थे एक के बाद एक प्रकट होते हैं। टोटल छह लोग डेमोनिक ड्रैगन पैलेस से भी आते हैं और इनका पावर लेवल अलग ही था। ये भी सॉवरिन लेवल के ही एक्सपर्ट थे और इन सभी का अब एक दूसरे से फाइट होने लगता है। और इधर काफी दूर में जो एल्डर लिंग्स इस समय कल्टीवेट कर रही थी उनकी भी नजरें यहाँ पर पड़ती हैं और ये दूर से इस बैटल को देखने लगती है। नॉर्दर्न एकेडमी में अलार्म बज चुका था तो सभी लोग अब सावधान थे। सुनीर भी इनके साथ खड़ी थी और लिंगजी से बताती है कि ये लोग डेमोनिक ड्रैगन पैलेस के हैं। सुनीर पूछती है एल्डर सिस्टर क्या आप भी जा रही हो बैटल में? लिंगजी कहती है टेंशन मत लो, ये बस उन लोगों का प्रोजेक्शन है, एक्चुअल लोग नहीं आए हैं यहाँ पर, तो ये लोग डीन टाइकांग वगैरह को हरा नहीं पाएंगे। लिंगजी की नज़र इस दौरान Muchen पर पड़ती है। Muchen इनको तो नोटिस नहीं करता। अब जब इधर ये जो प्रोजेक्शन पावर थे बैटल में कमजोर पड़ने लगते हैं तो डीन टाई कुछ फील करते हैं और अपने बाकी साथियों को बोलते हैं कि ये लोग अभी एक्सप्लोड करने वाले हैं तो तैयार रहना। और होता भी वैसे है, ये सभी एक एक करके अपनी बॉडी एक्सप्लोड करने लगते हैं। डीन टाई और पांचों एल्डर पीछे हट जाते हैं और इस दौरान डीन टाई एक पावरफुल पाम फोर्स इन एक्सप्लोडेड बॉडी की तरफ बढ़ा देते हैं और एकेडमी को कवर कर लेते हैं ताकि कोई नुकसान न पहुंचे। डीन टाई और बाकी लोग मिलकर इस डिस्ट्रक्टिव फ्लक्चुएशन को तो ब्लॉक कर देते हैं और इधर मेरू पिलर इस मौके का फायदा उठाकर यहाँ से भागने को देखता है और जैसे ही मेरू पिलर स्पेस में प्रवेश करने वाला था अचानक से मानो यहाँ का पूरा स्पेस डिस्टॉर्ट होने लगता है और एक ब्लैक क्लॉ को अब देखा जा सकता था जो मेरू पिलर पर अटैक कर देता है और तुरंत इसे पकड़ लेता है। अब ये जो फिगर थे इनके पीछे में विंग्स थे दो, और इतना फास्ट होता है ये मूवमेंट कि किसी को पता नहीं चलता है और इनके पंख भी काफी बड़े थे। ये थे divine beast protector lord northern sea dragon. और इधर Muchen भी अपने मंडाला फ्लावर को एक्टिवेट करता है और ग्रेट डेमोनिक पिलर को बांध देता है। मोयू भी इधर स्माइल करते हैं कि फाइनली सी ड्रैगन ने हमारा साथ दिया, नहीं तो थोड़ा मुश्किल होता। डीन टाई अब स्माइल करते हैं और Muchen से कहते हैं कि अब इस मेरू पिलर को वो लोग कंट्रोल नहीं कर पाएंगे, अगर तुम इसे कंट्रोल कर लिए तो ये तुम्हारा होगा। Muchen भी इन्हें thanks बोलता है। अब डीन टाई ये सब बोल करके यहाँ से निकल ही रहे थे, तभी Muchen बोलता है डीन, और ये कहता है कि डीन मुझे कुछ इंटरेस्ट है उस डिवाइन स्पिरिचुअल माउंटेन जाने में। अब ये सुनकर के बाकी एल्डर्स भी थोड़े से सहम जाते हैं और कहते हैं एक साथ कि वो थोड़ा डेंजरस जगह है। और डीन टाई अब हॉल के अंदर जा रहे थे तभी फिर से रुक जाते हैं और कहते हैं तुम जा सकते हो अगर तुम हेवनली कॉम्प्लीशन स्टेज में एक महीने में ब्रेक कर गए तो। ये सुनकर के Muchen खुश तो हो जाता है, पर एक महीने में हेवनली कॉम्प्लीशन स्टेज पर पहुंचना थोड़ा मुश्किल तो होगा। वैसे तो Muchen का पावर लेवल ट्रांसफॉर्म के लेट फेज में था और एक ही लेवल तो इसे ऊपर जाना था कॉम्प्लीशन के इनिशियल लेवल पर, पर वो इतना आसान नहीं है। एक महीना तो सच में काफी कम है। Muchen अब थोड़ा फ्रस्ट्रेटेड फील करता है और उसे मालूम था कि डीन टाई ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं ताकि Muchen सुरक्षित रहे।
और Muchen इस समय सिस्टर लिंगजी की तरफ जहाँ पर वो रहती थी उधर पड़ता है, क्योंकि एल्डर लिंगजी शायद एक ऐसी है जो शायद इसकी मदद कर पाए, और खास करके जबकि लिंगजी के पास इसके माता की एक चित्र भी है। और Muchen उस डायरेक्शन में काफ़ी तेजी से पड़ता है। एक सेक्लूडेड माउंटेन पीक पर लिंगजी फिलहाल कल्टीवेट कर रही थी। लिंगजी जब इसे देखती तो कहती बहुत दिनों बाद तुम वापस आ रहे हो, क्या कोई प्रॉब्लम है? Muchen भी एक ऑकवर्ड स्माइल देता है और कहता है कि उस समय मैं थोड़ा इंजर्ड था और थोड़ा मैंने टाइम रिकवर करने में लगा दिया। और ये इन्हें thanks भी बोलता है जो इन्होंने एरे दिया था लास्ट टाइम। लिंगजी कहती है ओके, ये ज़्यादा नहीं बोलती। अब Muchen समझ जाता है, ये सीधा बोलता है क्या आप मेरी हेल्प कर सकती हो? लिंगजी बोलती है बोलो। Muchen कहता है क्या कोई ऐसा चीज़ है जिससे मैं एक महीने के अंदर हेवनली कॉम्प्लीशन स्टेज में पहुंच जाऊं? लिंगजी भी थोड़ा चौंक जाती है कि एक महीने में ये अपनी आंखें बार बार मटकाने लगती है और कहती तुम ज़्यादा नहीं सोच रहे हो, इवन कॉम्प्लीशन स्टेज पहुंचने में लोगों को एक से दो साल लग जाते हैं। और Muchen इन्हें पूरी बातें बताता है कि इसे डिवाइन बैप्टिज्म चाहिए तो एक महीने में उस लेवल पर जाना पड़ेगा। और लिंगजी कहती है वैसे तो मेरे पास भी कुछ है नहीं। Muchen भी अब यहाँ से जाने लगता है। लिंगजी अभी सोच ही रही थी तभी इसे बोलती है वेट करो, और Muchen से कहती है अपना हाथ दिखाओ, और Muchen से इसके ऑरा को रिलीज करने के लिए कहती है। Muchen के पाम से एक ब्लैक फ्लेम वाली ऑरा बाहर निकलती है। लिंगजी भी जब अपने ऑरा को रिलीज करती है तो इनका भी ऑरा ब्लैक कलर का ही था, बस डिफरेंस ये था कि Muchen के बॉडी में नीदर फ्लेम फ्यूज होने के कारण इसका ऑरा थोड़ा ज़्यादा ब्लैक था, मतलब दोनों की एनर्जीज भी सिमिलर थी, शायद ग्रेट पगोड़ा आर्ट के कारण। और जब दोनों अपने स्पिरिचुअल एनर्जी को मिक्स करते हैं तो स्पिरिचुअल एनर्जी का स्ट्रेंथ काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है और ये ऑरा ये Muchen की बॉडी में भेज देती है। Muchen फील करता है मानो उसकी स्पिरिचुअल एनर्जी कहीं ज़्यादा बढ़ गई हो। Muchen फिर से सोचता है ऐसा चीज़ क्यों हो रहा है, और लिंगजी की तरफ देखता है। लिंगजी भी कहती मुझे नहीं पता, और कहती लगता है मेरे और तुम्हारे बीच में कोई तो स्पेशल कनेक्शन है। और ये मजाक में कहती लगता है तुम्हारी माँ ने मुझे अपने बहू के रूप में ढूंढा था। Muchen डर के पीछे हट जाता है। लिंगजी बोलती मैं मजाक कर रही थी, और फिर कहती है टेंशन का मत लो, मुझे फॉलो करो, शायद तुम्हें एक महीने में हेवनली कॉम्प्लीशन स्टेज में पहुंचाया जा सकता है। आगे में जब ये कमरे के बाहर जाते तो वहां पर एक पॉन्ड था और लिंगजी इस तालाब में प्रवेश कर जाती है और इसमें थोड़ी देर जाके बैठती है और अपने स्पिरिचुअल ऑरा को इसमें रिलीज करने लगती है और Muchen से कहती है अंदर आओ तुम भी। अब क्योंकि लिंगजी पानी में थी तो इनके बॉडी के कर्व्स को देखा जा सकता था। वैसे तो इनका ज़्यादा कर्व्स वो पानी के अंदर ही था, फिर भी थोड़ा बहुत Muchen को दिखता है और ये थोड़ा सा अनईजी फील करता है। Muchen अपने दिमाग को शांत करता है और लिंगजी भी इस समय Muchen से कहती है अगर मेरी तरफ देखे तो मैं तुम्हें भगा दूंगी। Muchen अब शांत हो जाता है और Muchen इनसे पूछता है आपने ऐसा क्यों किया, मतलब ये स्पिरिचुअल एनर्जी मुझे क्यों दे रहे हो? हालांकि मेरा कल्टीवेशन स्पीड तो बढ़ा देगा पर आपका कल्टीवेशन कुछ समय के लिए बढ़ नहीं पाएगा, मतलब कोई एक अपरिचित के लिए ऐसा क्यों करेगा? ये सुनकर के लिंगजी भी एक समय के लिए ब्लैंक हो जाती है। लिंगजी भी कहती है मुझे भी नहीं पता, शायद ये ही करने के लिए मुझे चुना गया होगा, हालांकि मैंने अपनी मेमोरीज तो लॉस्ट कर दी। Muchen भी अब कहता है तो मैं आपको अब एल्डर सिस्टर लिंगजी बुला सकता हूँ। लिंगजी सोच रही थी और एक फेंट स्माइल देती है और Muchen भी इनसे कहता है आप टेंशन मत लो, मुझे नहीं पता कि मम और आपके बीच का रिलेशन क्या था, पर टेंशन मत लो, आपकी मेमोरीज वापस आ जाएंगी।
मैं आपकी हेल्प पक्का करूंगा। और लिंगजी इसमें अपना ऑरा रिलीज करने इसमें से बाहर निकल जाती है और Muchen इसे एब्जॉर्ब करने लगता है। और इस समय Muchen के बॉडी में जो ग्रेट पगोडा आर्ट था वो एक्टिवेट हो जाता है और धीरे धीरे इन एनर्जीज को एब्जॉर्ब करने लगता है। और Muchen के अंदर जो स्पिरिचुअल एनर्जी के बढ़ने का रेट था काफ़ी तेजी से बढ़ता है। और इधर लिंगजी थोड़ा सा वीकनेस तो फील करती है और ऐसा लगता है मानो ये बेहोश हो जाएंगी। और अचानक से इनकी आंखें जब बंद होने लगती तो इन्हें वो ब्लरी पिक्चर का याद आता है, मतलब पुराना कोई मेमोरी कि ऐसी जगह पर है ये, और ये काफ़ी छोटी थी उस समय जहाँ पर वॉर वगैरह सिचुएशन थे, चारों तरफ खून फैला हुआ था और ये काफ़ी डरी हुई थी और ऐसा लग रहा था मानो इन्हें कोई मार देगा। तभी अचानक से एक लवेबल फिगर प्रकट होती है और लिंगजी के सर को सहलाती है कि टेंशन मत लो, और उनके हाथ को पकड़कर लिंगजी आगे बढ़ने लगती है। और वो वुमेन भी काफ़ी प्रभावित होती है कि मुझे फॉलो करना चाहती हूँ, पर मैं जहाँ जा रही हूँ वो काफ़ी डेंजरस जगह है, अगर तुम मुझे फॉलो करोगी तो फालतू में मारी जाओगी। पर लिंगजी इन्हें फॉलो करने लगती है। वो वुमेन इससे इनका नाम पूछती है तो लिंगजी अपना नाम लिंगजी बताती है। लिंगजी पूछती है कि मुझे आपको क्या कहना चाहिए, तो ये वुमेन कहती है तुम मुझे आंटी जिंग बुला सकती हो, यानी आंटी जिंग। और उसके बाद ये लिंगजी को एक कल्टीवेशन मेथड बताती और एक ब्लैक स्क्रॉल और कई सारे स्क्रॉल दिखाती है और लिंगजी इनमें से ब्लैक स्क्रॉल को चुन लेती है। आंटी जिंग मना भी करती है। लिंगजी पूछती क्या इसमें कुछ प्रॉब्लम है, तो आंटी जिंग बताती हैं कि जो स्क्रॉल है दो भागों में बटा हुआ है, एक पार्ट को यिन कहते हैं और दूसरे पार्ट को यांग, और तुमने जो स्क्रॉल चुना है वो यिन स्क्रॉल है और मैंने यांग स्क्रॉल मेरे बेटे के लिए है, और अगर तुम इस यिन स्क्रॉल को मास्टर करोगे तो तुम्हें फ्यूचर में थोड़ी तकलीफें उठानी पड़ेंगी। और आंटी जिंग इसे एक स्माइल भी दे रही थी बात करते करते। अब लिंगजी पूछती है कि आंटी आपने ये स्क्रॉल दो भागों में क्यों बांट दिया, तो आंटी जिंग कहती मुझे उसे प्रोटेक्ट करना है, इसलिए मुझे ऐसा करना पड़ा और मुझे उसे छोड़ के आना पड़ा। लिंगजी को ज़्यादा समझ में तो नहीं आता है, फिर भी ये कहती ठीक है मैं इस यिन स्क्रॉल को कल्टीवेट करूंगी। फिर भी आंटी जिंग समझाती है ये स्क्रॉल तुम्हें तकलीफें ला सकता है, कोई और चुन लो। लिंगजी कहती मुझे उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, अगर फ्यूचर में आपका बच्चा मुझसे मिला तो मैं उसे प्रोटेक्ट करूंगी और ज़रूर एक न एक दिन आपके पास लेकर आऊँगी, अगर आप खुश हो तो। आंटी जिंग थोड़ा हैरान थी इस लड़की को देखकर और एक दूर डायरेक्शन में देखती है जहाँ पर उनको लौटना था। और अचानक से लिंगजी फिर से अपने पुराने नए समय में वापस लौट आती और चिल्लाती एक ही नाम, आंटी जिंग। इधर Muchen अब कल्टीवेशन से वापस आ जाता है और अगर ये दस दिन ऐसे कल्टीवेट करेगा तो शायद ये हेवनली कॉम्प्लीशन स्टेज में जा सकता है। अब ये तालाब के एक कोने की तरफ देखता है जहाँ पर वो लिंगजी रो रही थी। ये हैरान हो जाता है और वो कांप भी रही थी और ये तुरंत ही इन्हें बाहर निकालता है। लिंगजी अब इसे कहती मैं ठीक हूँ, बस थोड़ी वीक फील कर रही थी। अब लिंगजी कहती है वैसे तुम्हें अगर मैं देख रही हूँ तो तुम बिल्कुल सच में आंटी जिंग जैसे ही दिखते हो। Muchen कहता है आप मम के बारे में बात कर रही हो। लिंगजी हाँ में सर हिलाती है और इसे बताती है कि मुझे कुछ मेमोरीज याद आ गई हैं और तुम मुझे आज से एल्डर सिस्टर कहोगे। अब Muchen पूछता है क्या आपको सच में मम्मी कहाँ पर है ये जगह दिखा के? लिंगजी बताती मुझे बस इतना पता है कि वो नॉर्दर्न स्पिरिट रियल्म को छोड़कर कहीं और जा रही थी और उस समय वो थोड़ी लोनली फील कर रही थी और वो काफ़ी वीक भी थी और मुझे अपनी मेमोरीज पूरी याद नहीं आई हैं, शायद किसी ने उन्हें सील कर दिया ताकि मुझसे कुछ चीज़ें दूर रहें। Muchen को इतना तो समझ में आ रहा था इसकी माँ जहाँ भी है वो काफ़ी पावरफुल जगह है। कई विचार आते हैं Muchen के अंदर कि क्यों लिंगजी की मेमोरीज को सील कर दिया गया। फिलहाल ये ज़्यादा सोचता नहीं। और एल्डर सिस्टर लिंगजी भी कहते हैं कि आंटी जिंग बहुत पावरफुल है, उनका टेंशन मत लो और तुम्हें फिलहाल अपने स्ट्रेंथ को बढ़ाने पर फोकस करना चाहिए। अब Muchen एल्डर लिंगजी से पूछता है कि आप कितनी स्ट्रांग हैं। लिंगजी कहती है कि तुम्हारे ये जो हेवनली सीटेड एल्डर्स हैं नॉर्दर्न एकेडमी के, मैं उन्हें हरा सकती हूँ। Muchen भी एक बार को शॉक्ड हो जाता है और ये बताती है कि जो बाकी तुम्हारे एल्डर्स हैं वो लोग सॉवरिन लेवल के वन स्टार पर हैं, बस डीन टाई जो है वो ज़्यादा पावरफुल है, वो सॉवरिन के फाइव स्टार पर है और वो जो डिवाइन बीस्ट है वो सॉवरिन लेवल के नाइन स्टार पर है और मेरे हिसाब से वो अर्थ लेवल के सॉवरिन के लिए ब्रेक थ्रू भी कर रहे हैं। और इतना तुम्हें बता सकती हूँ कि इन लोगों का भी स्ट्रेंथ आंटी जिंग के सामने चींटी के समान है। Muchen हैरान हो जाता है, मतलब इसकी माँ क्या ही पावरफुल होंगी। और लिंगजी स्माइल करके कहते कि टेंशन मत लो, आंटी जिंग ने मुझे सिखाया है तो मुझे मालूम है और तुम्हें मुझे मुझसे भी स्ट्रॉन्गर बनना पड़ेगा अगर तुम्हें आंटी जिंग को बचाना है तो। और ये बताती है कि आंटी जिंग तुम्हें बहुत प्यार करती है और लिंगजी इधर Muchen के गाल वगैरह को भी खींचती है। और इधर अचानक से सुनीर आ जाती है और कहती मैं एल्डर सिस्टर लुओली को नहीं बताऊंगी, मुझे मारना मत। Muchen इसको समझाता कि एल्डर सिस्टर लिंगजी मेरा कल्टीवेशन में मदद कर रही थी। सुनीर कहती इस प्रकार से क्या आप मुझे बच्चा समझ रहे हो। अब लिंगजी भी Muchen से कहती कल फिर से आना, एक महीने में तुम ब्रेक थ्रू तो कर ही जाओगे। Muchen यहाँ से निकल जाता है। इधर लिंगजी आंटी जिंग को याद करके कहती है कि मुझे फाइनली वो मिल गया है और मैं इसे प्रोटेक्ट करूंगी। अब इधर सुनीर एल्डर सिस्टर लिंगजी से कहती कहीं आप और सुनीर पहली बार साहस जुटा के इतना पूछती है। लिंगजी कहती बकवास मत करो, लगता है तुम्हें स्पिरिचुअल एरे हाउस को पूरी तरह से साफ करना पड़ेगा, तभी तुम सुधरोगे। सुनीर कहती सॉरी सॉरी मुझे नहीं पता था, वैसे आप और Muchen की जोड़ी सही रहेगी। लिंगजी इसको अब ज़्यादा ब-, बताती भी नहीं है। अब इधर पंद्रह बीस दिन Muchen की ट्रेनिंग वैसे ही चलती रहती है और जब भी लिंगजी अपने ऑरा को रिलीज करती ये थोड़ा वीक तो हो ही जाती थी और Muchen को अच्छा लगता भी नहीं था। पंद्रह दिन निकल चुके थे और इधर Muchen एक दिन छत पर बैठा हुआ था और लुओली भी इसके पास में थी और इन दो दिनों से ये देख रही थी कि Muchen थोड़ा सा अनईजी फील कर रहा है और Muchen अब इसे पूरी बात बताने लगता है हेवनली कॉम्प्लीशन स्टेज के बारे में और लिंगजी के भी बारे में। लुओली शांति से सुनती है। Muchen सीधा सीधा कह रहा था क्या मुझे इतनी आसानी से ऐसे पावर्स लेने चाहिए। अब लुओली इससे कहती है कि तुम्हें पता है कि मैं तुम्हें क्यों पसंद करती हूँ और ये फिर बताती है ऐसा नहीं कि तुम्हारा स्ट्रेंथ या तुम कैसे दिखते हो या तुम्हारे स्किल्स की वजह से, बस मैं इसलिए तुम्हें पसंद करती हूँ क्योंकि मैंने जब तुम्हें स्पिरिचुअल रोड पर देखा था तो तुमने डिफिकल्टी को फेस किया था पर तुमने कभी हार नहीं माना था। अब इनकी थोड़ी गहरी बातें चलती हैं और ये कहती है कि तुमने मुझे विश्वास करना सिखाया खुद में और तुम अभी खुद पर विश्वास तोड़ रहे हो, ये सही नहीं है। Muchen भी अब एक गहरी सांस लेता है और मानो इसके बॉडी पर जो प्रेशर था दिल पर खास करके वो खत्म होने लगा हो और ये सोचता कि हेवनली कॉम्प्लीशन स्टेज में क्या मैं खुद से नहीं पहुंच सकता, क्या इस सब की ज़रूरत है, मुझे किसी का हेल्प नहीं लेना चाहिए, मैं अपने स्ट्रेंथ से ही ब्रेक थ्रू करूंगा। लुओली अब इसके चेहरे को देखकर समझ जाती है और एक स्माइल देती है और इस दौरान ये दोनों एक दूसरे को हक करते हैं और इस दौरान इनका एक किस भी होता है।
अब ये दोनों थोड़े रोमांटिक माहौल में थे, तभी यहाँ पर जाओलिंग चीखते हुए आता है। लुओली तुरंत ही अपने को दूर करती है और कहती है यार ये Muchen ये धीरे धीरे बिगड़ता जा रहा है। Muchen इधर जाओलिंग से पूछता है कि क्या बात है मुझे बताओ। जाओलिंग बताता है कि सुनीर एक एल्डर के साथ आई है, तुम्हें ढूंढ रही है। Muchen समझ जाता है कि एल्डर सिस्टर लिंगजी होंगी और वो यहाँ पर क्या कर रही है। अब लुओली भी कहती है तो ये है तुम्हारी एल्डर सिस्टर लिंगजी, चलो इनसे मिलते हैं। अब जो भी लोग लिंगजी को देखते हैं वो सोचने लगते हैं कि ये सच में यहाँ पर एल्डर है इतनी कम एज में और स्पिरिचुअल है ग्रैंड मास्टर। और लोग सोच रहे थे कि ये Muchen को क्यों ढूंढ रही है। Muchen भी लिंगजी से पूछता है कि एल्डर सिस्टर क्या कोई बात हो गई क्या? लिंगजी से कहते हैं तुम कल्टीवेट करने क्यों नहीं आए? Muchen कहता है कि पंद्रह दिनों के लिए थैंक्स, पर अब मैं खुद से ब्रेक थ्रू करना चाहता हूँ। लिंगजी कहती हैं पर यह काफ़ी टफ होगा। Muchen इनको बताता है कि मैं अब बस खुद में भरोसा करना चाहता हूँ। और Muchen इन्हें बताता है कि मुझे मालूम है कि आप मेरी माँ की वजह से ये सब कर रही हैं। और ये कहता है कि अगर मेरी माँ को भी पता चला कि मैं ऐसे मेथड से अपनी ऑरा को बढ़ा रहा हूँ तो वो कभी भी मेरे पर गर्व फील नहीं करेंगी। और वैसे भी आप इतनी वीक क्यों हुई हो मेरे वजह से। लिंगजी इस दौरान फिर से Muchen के गाल को टच करती है और कहती है कि तुम सच में आंटी जिंग के ही बेटे हो। Muchen थोड़ा सा शर्मा जाता है और ये कहती है ठीक है, उस मेथड से नहीं तो मेरे ही जगह पर आना, मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ। Muchen मान जाता है। और इधर ये जो भी कांड हो रहा था, मतलब जो मैटर चल रहा था, उसे वो पांचों एल्डर और डीन टाई अपने कमरे में लगे हुए स्क्रीन पर देख रहे थे। तो स्टोरी यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं फिर एक नए video के साथ।